बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Software engineering 10th edition written and composed by Lan Sommerville। और ये बुक काफ़ी लेंथी है, अगर आप इसको डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका एक लिंक दे दूंगा, आप ये कंटेंट्स देख सकते हैं। यहाँ से पहला इसका पार्ट है, चार पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया हुआ है, introduction to software engineering, system dependability and security, और उसके बाद एडवांस Software Engineering और फिर सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट। पहले पार्ट के अंदर जो चैप्टर नंबर वन है वो इंट्रोडक्शन है सिर्फ, जिसके अंदर ऑब्जेक्टिव वगैरह, कंटेंट्स वगैरह ये सारी चीज़ें बताई हुई हैं। अगर आप डिटेल से रीड करना चाहते हो तो इसमें काफ़ी टाइम लग जाएगा, लेकिन अगर इन शॉर्ट आप पढ़ना चाहते हो तो ये स्लाइड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ये डाउनलोड कर लो तो ये काफ़ी ईजी है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे टॉपिक्स कौन-कौन से कवर्ड होंगे। Professional software development, what is mean by software engineering, इस टॉपिक के अंदर यानी कि ये जो चैप्टर हमने पढ़ना है इसके अंदर हमें पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली Software Engineering कहते किसको हैं, इसका क्या मतलब है। Software Engineering एथिक्स, कौन से काम एथिक्स हैं, कौन से काम अनएथिकल वाले हैं, यानी कि कौन से काम Software Engineering के अंदर करने चाहिए, कौन से नहीं करने चाहिए और कौन से इसके लॉ सूट्स बनते हैं। उसके बाद अब brief introduction to ethical issues that affect software engineering, और कौन-कौन से एथिकल इश्यूज हैं जिनकी वजह से हमारी Software Engineering की अप्रोच जो है वो इफ़ेक्ट हो सकती है। उसके बाद केस स्टडीज़ हैं, कोई दो तीन केस स्टडीज़ है एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखाई जाएंगी कि जिसके अंदर आपने कि जो Software Engineering है वो आपको साफ नज़र आएगी कि कहाँ कहाँ अप्लाई की गई है। ओके, तो सबसे पहला है Software Engineering. तो Software Engineering का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। The economies of all developed nation are dependent on software. जैसा कि आपको पता है कि पूरी दुनिया में हर चीज़ को सॉफ्टवेयर से कंट्रोल किया जा रहा है, तो इकोनॉमीज़ का मतलब है मईशतें, यानी कि जितने मुल्क हैं उनकी जो एक किस्म की मईशत है वो डिपेंड कर रही है सॉफ्टवेयर पे। क्यों? क्योंकि उनकी सारी की सारी इंडस्ट्री सॉफ्टवेयर कंट्रोल कर रहा है, इसलिए more and more systems are software controlled. जैसे जैसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आती जा रही है और उसको कंट्रोल करने के लिए मशीन्स बनाई जा रही हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को मशीन से बनाया जा रहा है, और मशीन किससे ऑपरेट होती हैं? सॉफ्टवेयर से। ठीक है। Software engineering is concerned with the theories, methods and tools for professional software development. अब इसके अंदर जो बातें लिखी हैं उनको आपने समझना है। Software Engineering सिर्फ सॉफ्टवेयर के रिलेटेड चीज़ नहीं है, बल्कि सॉफ्टवेयर के साथ थ्योरी है उसकी, यानी कि जो डॉक्यूमेंटेशन है ये उसको भी कवर कर रहा है। मेथड्स टू डेवलप सॉफ्टवेयर, जो हमने मेथड यूज़ किए हैं सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए, ये उसको भी कवर कर रहा है, और टूल्स को भी कवर कर रहा है, जो टूल्स उसको यूज़ हुए हैं उसको डेवलप करने के लिए। ये पूरी यानी कि अप्रोच है जिसके अंदर हमने ये सारा कुछ इंक्लूड करना होता है एक प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए। तो ये Software Engineering है। जैसे एक बिल्डिंग को बनाने के लिए इंजीनियर्स और लेबर हर चीज़ इकट्ठी की जाती है, डिज़ाइन वगैरह तैयार किया जाता है, इसी तरह Software Engineering में भी थ्योरीज, मेथड्स एंड टूल इकट्ठे किए जाएं, फिर वो एक Software Engineering का हिस्सा बनते हैं। उसके बाद एक्सपेंडिचर यानी कि cost. Expenditure on software represents a significant fraction of GNP.
Gross national product in all developed countries. अब कैसे, अब देखिए जितना सॉफ्टवेयर पे खर्चा होगा उसका असर, अब देखिए सबसे ज़्यादा अगर सॉफ्टवेयर पे खर्चा आ रहा है, एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ फंड जो है वो लग रहा है सॉफ्टवेयर पे, तो उसका ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट पे काफ़ी ज़्यादा असर होता है डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर। क्योंकि जैसे हमने ऊपर बात कर ली कि all developed countries are dependent on software, तो जितना ज़्यादा सॉफ्टवेयर वो यूज़ कर रहे होंगे जाहिर सी बात है कि उस पर जो खर्चा आ रहा है वो उनकी ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट्स पे भी असरअंदाज करेगा। अच्छा जी, उसके बाद सॉफ्टवेयर कॉस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। Software cost often dominate computer system cost. अब यहाँ पे ये पहली लाइन का ही आप मतलब देखें, software cost often dominate computer system cost. अब कंप्यूटर सिस्टम क्या होते हैं, जो हार्डवेयर वगैरह इतनी सी चीज़ें। अब वो ये कह रहा है कि हमेशा या ज़्यादातर सॉफ्टवेयर की कॉस्ट ज़्यादा होती है कंप्यूटर के सिस्टम से। जितना आपने हार्डवेयर वगैरह लगाया हमेशा या ज़्यादातर आपके कंप्यूटर सिस्टम से ज़्यादा महंगा होता है सॉफ्टवेयर, या उसको डेवलप करने की कॉस्ट ज़्यादा होती है। The cost of software on PC are often greater than the hardware cost. जितना उसके हार्डवेयर पे खर्चा आता है उससे कई ज़्यादा सॉफ्टवेयर पे आता है। Software cost more to maintain than it does to develop. इस लाइन का भी आप मकसद उन्होंने क्यों लिखी है, सॉफ्टवेयर को बनाने में उतने पैसे नहीं लगते जितने कि उसको मेंटेन करने में लगते हैं। फ़र्ज़ करें आपने एक 10 लाख रुपए का सॉफ्टवेयर बनवाया था आज से 5 साल पहले और उसको मेंटेन करने के लिए हर साल 5 लाख रुपए लगते हैं, तो 10 साल में आपके सॉफ्टवेयर को मेंटेन करने के लिए कितने लगे, 50 लाख रुपए, और बनाया कितने का था, 10 लाख का। तो ये बात इन्होंने समझाई है कि सॉफ्टवेयर को बनाने के पैसे कम लगते हैं, मेंटेन करके रखने के ज़्यादा लगते हैं। For system with a long life, अब जैसा कि बहुत लंबी लाइफ वाले सिस्टम, जैसे कि अगर हम नादरा का कह लें, जैसे पाकिस्तान का है या इंडिया का होगा या कोई भी गवर्नमेंट का रिकॉर्ड होता है, तो उसको मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है और लॉन्ग लाइफ के लिए होता है। मेंटेनेंस कॉस्ट में सेवरल टाइम्स डेवलप कॉस्ट, यानी कि सिस्टम को बनाने पे जितने पैसे लगते हैं उससे कई गुना ज़्यादा उसको मेंटेन करने पे लग जाते हैं। उसके बाद software engineering concerned with cost effective software development. Cost effective का मतलब है कि हमें कोई ना कोई फ़र्क नज़र आए एक सिंपल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और Software Engineering को फॉलो करते हुए, ठीक है, तो हमें कोई ना कोई फ़र्क नज़र आना चाहिए कॉस्ट में। अब आगे बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट फेलियर। अब यहाँ पे देखें इंक्रीजिंग सिस्टम कॉम्प्लेक्सिटी। अब जैसे जैसे तरक्की हो रही है, सॉफ्टवेयर बड़े से बड़ा सॉफ्टवेयर आ रहा है और कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर आ रहे हैं, तो इसलिए as new software engineering technique help us to build larger more complex system the demand change. यानी कि अब देखो न्यू Software Engineering टेक्निक्स आ रही हैं जो हमें हेल्प कर रही हैं build larger and more complex system. बड़े सॉफ्टवेयर बनाने के लिए, कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर जो पहले कभी इम्पॉसिबल होते थे वो भी बनाने के लिए हमें हेल्प कर रही हैं।
और जैसे जैसे डिमांड चेंज हो रही है हम उसी के मुताबिक अपने सिस्टम्स को यानी कि सॉफ्टवेयर्स को बनाते जा रहे हैं। Systems have to be built and delivered more quickly. जैसे जैसे डिमांड बढ़ रही है लोग यही चाहते हैं कि हमें जल्दी से जल्दी जो सॉफ्टवेयर वो बना के दे लोग, ठीक है, और जल्दी से जल्दी बने, उसकी टेस्टिंग हर चीज़ जल्दी हो, और यानी कि टाइम कम हो गया लोगों के पास। Larger even more complex systems are required, यानी कि बड़े से बड़ा लोग कह रहे हैं हर चीज़ को ऑटोमेटिक करना चाह रहे हैं, बड़े से बड़ा सिस्टम कह रहे हैं हमें बना के दो, और मुश्किल तरीन सॉफ्टवेयर्स हैं जो हमें ऑर्डर आते हैं, यानी कि जो हमें रिक्वायर्ड हो रहे हैं। Systems have to have capabilities that were previously thought to be impossible. ऐसे ऐसे सिस्टम भी डेवलप किए जा रहे हैं जो पहले इम्पॉसिबल थे। जैसा कि अगर मैं सिंपल एग्जांपल लूँ तो एक स्क्रिप्ट है पीएचपी की जिसे हम इमेज का बैकग्राउंड रिमूव करते हैं। तो पहले क्या करते थे, फोटोशॉप, इलस्ट्रेटर, इस तरह के सॉफ्टवेयर वगैरह को यूज़ करके हम रिमूव करते थे पिक्चर से बैकग्राउंड। लेकिन अब क्या है, एक क्लिक करें और कोडिंग के ज़रिए आपके जो पिक्चर्स हैं उससे वो बैकग्राउंड रिमूव हो जाता है। तो ये छोटी सी एग्जाम्पल है। अब failure to use software engineering method, अब कहाँ पर Software Engineering मेथड जो है वो फेल हो सकते हैं। It is fairly easy to write computer program without using software engineering method and technique. अब उसने कहा है कि काफ़ी हद तक ये बात ठीक है कि हम Software Engineering के मेथड और या टेक्निक्स को यूज़ किए बगैर भी कंप्यूटर प्रोग्राम्स को लिख सकते हैं, बना सकते हैं सॉफ्टवेयर। ये लाजमी नहीं है कि Software Engineering को ही फॉलो किया जाए। लेकिन अब इसका फ़ायदा क्या है और नुकसान क्या है। Many companies have drifted into software development as their products and services have evolved. अच्छा, अब इन्होंने कहा है कि बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो पहले ये फॉलो नहीं करती थी, लेकिन अब उन्होंने ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के अंदर आके इसको फॉलो करना शुरू कर दिया है, जैसे जैसे उनकी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज इवॉल्व हो रही हैं, यानी कि लेटेस्ट हो रही हैं ज़माने के साथ साथ। They do not use software engineering methods in their everyday work. अब क्या है कि जो एवरीडे वर्क है, मतलब छोटे मोटे सॉफ्टवेयर्स बनाने हैं या उसमें कोई डेवलपमेंट करनी है, कोई अपग्रेडेशन करनी है, तो उसके अंदर वो Software Engineering को फॉलो नहीं कर रहे। अब उसका नुकसान क्या हो रहा है उनको, consequently their software is often more expensive, उनको पैसे ज़्यादा देने पड़ रहे हैं क्योंकि कोई भी चीज़ प्लान नहीं होती, एंड लेस रिलायबल, और उनके अंदर फंक्शनैलिटीज़ भी वैसी नहीं होती जैसी कि Software Engineering को फॉलो करते हुए हमें मिलनी चाहिए थी। देन इट शुड बी, यानी कि जितना उसके अंदर फंक्शनैलिटी होनी चाहिए थी, जितनी उसकी कॉस्ट होनी चाहिए थी, हर चीज़ कॉस्ट ज़्यादा लग रही है, रिलायबिलिटी कम हो रही है सिर्फ Software Engineering को फॉलो ना करने से, ठीक है। तो ये फेलियर है। अब उसके बाद आ जाते हैं प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट क्या चीज़ है। फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन ये पढ़ेंगे और इसके बाद वीडियो को एंड करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करेंगे। अब Software Engineering के बारे में जो बहुत ज़्यादा लोग क्वेश्चन करते हैं, ये बुक में भी हैं और ये स्लाइड पे भी मैंने दिए हैं। यहाँ पर अगर आप बुक में देखोगे तो आपको नज़र आ जाएंगे।
ये देखें, ठीक है। तो रीड करते हैं व्हाट इज़ सॉफ्टवेयर। आपने बहुत छोटी क्लासेस से पढ़ना स्टार्ट किया है व्हाट इज़ सॉफ्टवेयर, तो इसको भी पढ़ते हैं। Computer program and associated documents, हमने सिर्फ पहले पढ़ा था छोटी क्लास में computer programs are also known as software, लेकिन यहाँ पर उन्होंने कह दिया कि जो उसके साथ की डॉक्यूमेंटेशन है, यानी कि उसको यूज़ कैसे करना है, उसकी मेंटेनेबिलिटी किस तरह की है, हर चीज़ रिक्वायरमेंट वगैरह हर चीज़ मिला के उसकी डॉक्यूमेंटेशन के साथ उसको हमने कहना है एक सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स में भी develop for a particular customer, किसी एक खास बंदे के लिए भी डेवलप की जा सकती है, और may be develop for general market. General market ऐसी जगह होती है जहाँ पर आप अपने सॉफ्टवेयर की कोई प्राइस रखते हो या फिर फ्री भी दे सकते हो। ज़्यादातर प्राइस रखते हो, जैसे अडोब के सॉफ्टवेयर्स हैं और काफ़ी सारी ऐसी कंपनीज हैं जो प्राइस सेट करती हैं और वहाँ से जाकर लोग बाय कर सकते हैं। दो तरह के सॉफ्टवेयर हैं। उसके बाद what are the attributes of good software, अच्छे सॉफ्टवेयर की क्या खसूसियात हैं, क्या चीज़ें होनी चाहिए। Good software should deliver the required functionality and performance to the user. अब उन्होंने कहा है कि एक अच्छा सॉफ्टवेयर ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंदर जो चीज़ें चाहिए, मतलब जिस काम के लिए वो बनाया गया है उसकी फंक्शनैलिटी और परफॉर्मेंस उसके मुताबिक हो। ये ना हो कि जिस काम के लिए उसे बनाया गया है वो पूरा काम ना कर सके, और जिस यूज़र के लिए अगर बनाया गया है तो उसने जो जो रिक्वायरमेंट्स कही थी सारी की सारी वो फंक्शनैलिटीज़ परफॉर्म कर रहा हो। And should be maintainable. Maintainable का मतलब है ये ना हो कि आपने एक बार सॉफ्टवेयर बना दिया बाद में उसको मेंटेन ही ना किया जा सके। मेंटेन किए ना से मुराद ये है कि उसमें कोई चेंजिंग ही ना की जा सके, उसे अपने हिसाब से चेंज ही ना किया जा सके, तो ये काम नहीं होना चाहिए, बल्कि उसको मेंटेनेबल होना चाहिए। उसके बाद डिपेंडेबल। डिपेंडेबल का मतलब है कि हम उस पर डिपेंड कर सकें, ये ना हो कि ज़रूरत के वक्त या फिर जब ज़्यादा यूज़र रजिस्टर हो जाए उस सॉफ्टवेयर पे या लोड टाइम जब ज़्यादा हो और वो सॉफ्टवेयर ही हमारा जो है वो ड्रॉबैक दे जाए, यानी कि वो बैठ जाए। एंड यूजेबल और यूज़ करने में आसानी होनी चाहिए। अच्छा, उसके बाद व्हाट इज़ software engineering. अब यहाँ से बात स्टार्ट हो रही है, Software Engineering असल में है क्या। Software engineering is an engineering discipline. Engineering किसे कहते हैं? किसी भी चीज़ को बनाने के लिए एक ख़ास प्लानिंग की जाती है, तो ये भी एक इंजीनियरिंग का एक फील्ड है that is concern with all aspect of software production, जिसके अंदर हमने सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के, प्रोड्यूस करने के हर पहलू को देखना है, चाहे वो डॉक्यूमेंटेशन है, टेस्टिंग है, मेंटेनिंग है, कोई भी चीज़ है सॉफ्टवेयर के रिलेटेड, कुछ भी चीज़ आ रही है बनाने के रिलेटेड, तो वो Software Engineering के अंदर ही स्टडी करते हैं। What are the fundamental software engineering activities. अब Software Engineering जब हम कोई फॉलो करते हैं किसी सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए, तो कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जो हमें लाजमन करनी पड़ती हैं। सॉफ्टवेयर स्पेसिफिकेशन। स्पेसिफिकेशन से मुराद ये है, आप दो तरह से इसका मतलब ले सकते हैं। एक तो ये कि आप रिक्वायरमेंट्स को स्पेसिफिकेशन कह सकते हैं कि ऐसी रिक्वायरमेंट जो सॉफ्टवेयर को बनाने वाले ने, यानी कि जिसने अब ऑर्डर किया है सॉफ्टवेयर के मुझे ये सॉफ्टवेयर चाहिए, ये वो स्पेसिफिकेशन हो सकती हैं जो काम सॉफ्टवेयर को करने चाहिए, वो आपको क्लियरली पता हो, आपने इसके अंदर इंक्लूड करने हैं। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर को डेवलप करना लाजमी है, जाहिर सी बात है सॉफ्टवेयर डेवलप होगा तो वो डिलीवर करेंगे। सॉफ्टवेयर वैलिडेशन, वैलिडेशन का मतलब होता है कि आपने कंफर्म करना है, चेक करना है कि क्या जिस काम के लिए हम सॉफ्टवेयर बना रहे हैं वो काम हमारा सॉफ्टवेयर कर रहा है। जैसा कि अगर मैं कहूँ कि व्हाइट बोर्ड पर लिखने के लिए मुझे बोर्ड मार्कर चाहिए तो क्या मैं बोर्ड मार्कर ही बना रहा हूँ या फिर परमानेंट मार्कर बना रहा हूँ, इसको आप वैलिडेशन की एग्जांपल ले सकते हैं। एंड सॉफ्टवेयर एवोल्यूशन, एवोल्यूशन का मतलब है आपने सॉफ्टवेयर को इस तरह से डेवलप करना है, इस तरह से उसको बनाना है कि बाद में अगर लेटेस्ट उसके अंदर कोई चीज़ ऐड करनी पड़े तो वो हम कर सकें। ये है मेजर एक्टिविटीज़ जो आपको लाजमी करनी पड़ती हैं Software Engineering में। उसके बाद what is difference between software engineering and computer science. हमने शुरू से पढ़ा है कंप्यूटर साइंस और Software Engineering तकरीबन सेम है, लेकिन कंप्यूटर साइंस के अंदर Software Engineering है। Computer science focuses on theory and fundamentals, ठीक है। अब यहाँ पे उसने कहा है कंप्यूटर साइंस के अंदर हम थ्योरी पढ़ते हैं और सिर्फ बेसिक चीज़ें बताई जाती हैं, ठीक है, लेकिन ये उसके अंदर से एक ब्रांच है जिसके अंदर Software Engineering हम, जिसको हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, software engineering is concern with the practicalities, practical सब कुछ आपको वो सिखाया जाता है of developing and delivering useful software. Useful का मतलब है उसका कोई ना कोई मकसद हो, किसी ना किसी काम के लिए सॉफ्टवेयर को बनाया गया, बनाने के बाद मार्केट में डिलीवर किया गया या फिर उस यूज़र को डिलीवर किया गया जिसने ऑर्डर किया था। ये है difference. What is difference between software engineering and system engineering? अब इसके अंदर भी आप देख लें, system engineering is concern with all aspect of computer based system. अब आपने कोई सिस्टम डेवलप करना है, यानी कि आपने किसी मॉल में लगाना है, किसी हॉस्पिटल में लगाना है, किसी बिल्डिंग में कोई सिस्टम डेवलप करवाना है, यानी कि डिप्लॉय करवाना है, तो उसको हम कहेंगे सिर्फ सिस्टम इंजीनियरिंग। लेकिन उसके अंदर क्या चीज़ें आएंगी? Computer based system development including hardware, software and process engineering. उसका हार्डवेयर जो लगाएंगे वो भी सिस्टम इंजीनियरिंग में आएगा, सॉफ्टवेयर जो लगाएंगे वो भी Software Engineering में आएगा, सिस्टम इंजीनियरिंग में सॉरी, और प्रोसेस इंजीनियरिंग यानी उन दोनों को आपस में कनेक्ट कैसे करना है और वो काम कैसे करेगा, ये प्रोसेस इंजीनियरिंग में आएगा। लेकिन आप यहाँ पर गौर करें तो यहाँ पर लिखा है सॉफ्टवेयर भी अंदर आ रहा है सिस्टम इंजीनियरिंग के, तो software engineering is a part of this more general process. तो सिस्टम इंजीनियरिंग एक जनरल प्रोसेस है जिसके अंदर हमने सारा कुछ इंक्लूड करना है, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, प्रोसेस, हर चीज़। लेकिन उसके अंदर जो सिर्फ सॉफ्टवेयर वाला एरिया है कि हमने सॉफ्टवेयर किस तरह से बनाना है, वो आ जाता है Software Engineering में। उसके बाद what are the key challenges facing software engineering. अब Software Engineering जब हम फॉलो करते हैं तो हमें कौन-कौन से चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। Coping with increasingly diversity, demands for reduced delivery times and developing trustworthy software. अब क्या है, जैसे जैसे डाइवर्सिटी का मतलब है जैसे जैसे सॉफ्टवेयर की टाइप्स बढ़ रही हैं, सॉफ्टवेयर की डिमांड बढ़ रही है, तो हमें कम से कम टाइम मिल रहा है डिलीवर करने के लिए, सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए। ट्रस्टवर्दी सॉफ्टवेयर ऐसा होता है जिस पर एक यूज़र जो है वो ट्रस्ट करके उसको यूज़ कर सके।
तो ये चैलेंजेस हैं कि हमारे पास टाइम कम होता जा रहा है और ट्रस्ट वर्थी का मतलब है कि हमारे पास सिक्योरिटी जो है वो टाइट से टाइट करनी पड़ रही है। What are the cost of software engineering? अब Software Engineering, एक तो सॉफ्टवेयर डेवलप करने की कॉस्ट अलग होती है, Software Engineering की कॉस्ट क्या है? रफली 60% ऑफ सॉफ्टवेयर कॉस्ट आर यानी कि डेवलपमेंट में कितने पैसे लगते हैं? 60%। अगर 1 लाख रुपया बजट है किसी सॉफ्टवेयर को बनाने का तो 60% उस सॉफ्टवेयर को बनाने में लगेंगे, लेकिन जो 40% होगा आर टेस्टिंग कॉस्ट, उस सॉफ्टवेयर को टेस्ट करने में लगेंगे। टेस्ट करने से मुराद है कि उसको चेक किया जाएगा कि क्या ये वाकई आपकी जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक है या नहीं। For custom software evolution cost often exceed development cost. Custom software होता है किसी एक खास ऑर्गेनाइजेशन के लिए बनाया गया, तो उसने कहा एवोल्यूशन का मतलब है इसमें अपग्रेडेशन की कॉस्ट इतनी ज़्यादा होती है कि वो डेवलपमेंट कॉस्ट से भी ज़्यादा हो जाती है। उसके बाद है what are the best software engineering technique and method. अब उसने ये पूछा है कि Software Engineering के अंदर भी टेक्निक्स और मेथड्स हैं तो कौन से बेस्ट है जो हम अप्लाई करें। While all the software projects have to be professionally managed and developed, जितने भी सॉफ्टवेयर बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको प्रोफेशनली मैनेज करना पड़ता है और डेवलप करना पड़ता है, ठीक है। कैसे मैनेज करते हैं और डेवलप करते हैं? Different techniques are appropriate for different types of system. मुख्तलिफ किस्म की जो टेक्निक्स हैं, मेथड्स हैं, वो लगाए जाते हैं, अप्लाई किए जाते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ सिस्टम के लिए। ये लाजमी नहीं है कि एक सिस्टम जो हमने बनाना है उस पर एक ही तरह का सिर्फ हम मेथड अप्लाई कर सकते हैं, नहीं। For example game should always be developed using a series of prototypes, यानी कि अब अगर आपने कोई गेम डेवलप करनी है तो उसको आप बार बार एक प्रोटोटाइप यानी कि एक सैंपल के तौर पे टेस्ट करते जाओगे, करते जाओगे, जो जो आपको बग्स नजर आते जाएंगे आप उसको रिमूव करते जाओगे। Whereas safety critical control system are required a complete and analyzable specification to be deployed. इसकी पहले यानी कि ये जो सेफ्टी क्रिटिकल कंट्रोल सिस्टम है इसकी पहले आप स्पेसिफिकेशन करोगे, उसके बाद एनालाइज करोगे कि क्या क्या चीज़ आपको फंक्शनैलिटी चाहिए, यानी कि पूरा एक प्लान बना के उसके बाद इसको डेवलप करोगे। You can not therefore say that one method is better than other. इसीलिए आप ये नहीं कह सकते कि एक मेथड जो है वो सबसे अच्छा है और एक मेथड जो है वो सबसे बुरा है। क्यों? हर प्रोडक्ट के लिए अलग से एक मेथड अच्छा रहेगा, लाजमी नहीं है कि हम छोटी सी प्रोडक्ट के लिए बहुत बड़ा मेथड चूज करें, ठीक है। What differences has the web made to software engineering या what differences has internet made to software engineering? Internet के आने से पहले भी सॉफ्टवेयर डेवलप किए जाते थे, लेकिन इंटरनेट ने क्या रोल यानी कि इसके अंदर प्ले किया है? The web has led to the availability of software services and possibility of developing high distributed service based system. अब इंटरनेट ने सबसे पहले तो ये क्या कर दिया, अवेलेबिलिटी कर दी है दूर दराज इलाकों तक, यानी कि आपका सॉफ्टवेयर जो है वो चाहे सर्वर पे इंस्टॉल है, कहीं भी इंस्टॉल है, तो आप उसको कहीं से भी पूरी दुनिया में कहीं से भी डिस्ट्रीब्यूटेड सर्विस एक किस्म की यूज़ कर सकते हो, कहीं भी बैठ के। इंटरनेट ने ये काम कर दिया है। Web based system development has led to important advance in programming languages.
एंड सॉफ्टवेयर यूज़, अब सॉफ्टवेयर यूज़ का यहाँ पे वर्ड आया तो उन्होंने कहा है कि इंटरनेट ने क्या किया, web based system development has led to important advances, बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट आ गई है किसमें, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आप देखो तो बहुत सारी आ चुकी हैं जो कि बहुत ईजी टू प्रोग्राम है और उनकी फंक्शनैलिटीज़ पहले वाली प्रोग्राम जो हम प्रोग्रामिंग करते थे उससे बहुत ज़्यादा है। एंड सॉफ्टवेयर यूज़, रीयूज़ का मतलब होता है कि आपने एक सॉफ्टवेयर बनाया था, उसके कुछ मॉड्यूल्स आपने रख लेने हैं और उसके बाद जब कोई और आपके सॉफ्टवेयर का ऑर्डर आता है या आप कोई और सॉफ्टवेयर डेवलप करना चाहते हो तो उसके कंपोनेंट्स को आप न्यू सॉफ्टवेयर के अंदर यूज़ कर सकते हो, तो आपको ज़ीरो से स्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये थी वीडियो आज की जिसके अंदर हमने फ्रीक्वेंटली आज तक पढ़ लिया है, जो कि यहाँ तक बनता है। अगर आप डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो इनको भी पढ़ सकते हो। इन स्लाइड्स का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस बुक का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो लाजमी सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए यहाँ क्लिक करें।